सिंगर सिद्धू मुसेवाला केस में एक ऐसा राज सामने आया है जो बेहच्च वाकाने वाला है मुसेवाला को मारने वाले शूटर प्रियवरत और फॉजी को उसकी गर्लफरेंड नहीं फसा दिया तीन तीन गर्लफरेंड के साथ बेवफाई उसे जेल की सलाखों तक हीच लाई है पुलिस को उसका सुराग उसकी गर्लफरेंड से मिला जो शूटर फॉजी की बेवफाई से नाराज थी मुसेवाला के शूटर को गर्लफरेंड ने पकड़वाया आशिकी में धोखा गैंक्स्टर को महगा पड़ा दिल्ली पुलिस की गर्फरेंड में खड़ा ये प्रियवरत और फॉजी है जो ना सिर्फ मुसेवाला की हत्याकार्ण में शामिल था बलकि आरोफ है कि मुसेवाला की हत्या के लिए जिन शूटरों को पंजाब के मांसा बुलाया गया था उन शूटरों की टीम को यही लीड कर रहा था हत्याकार्ण के बाद ये पूरे तीन हबते तक जाच एजिंसियों को चक्वा देकर इधर उधर भागता रहा लेकिन अपनी गल्फरेंड के साथ बेवफाई इसे सलाखों तक हीच लाए दिल्ली पुलिस के सूतरों के मताबिक हत्याकार्ण में शामिल फौजी की एक दो नहीं बलकि तीन-तीन गल्फरेंड हैं तीसरी गल्फरेंड को ये लगता था कि वो फौजी की एकलोती गल्फरेंड है लेकिन जैसे ही इस तीसरी गल्फरेंड को फौजी की दूसरी गल्फरेंड के वारे में पता चला तो वो आग बबूला हो गई और गुसे में उसने दिल्ली पुलिस के सामने फौजी का कच्चा चिठा खोल दिया दिल्ली पुलिस के सूतरों के मताबिक फौजी की तीसरी गल्फरिंड अपने एक रिष्टेदार के साथ दिल्ली पुलिस के पास पहुची और इसके बाद उसने फौजी के सारे राज पुलिस के सामने उगल दिये उसने ये दावा किया कि मूसे वाला हत्याकांड के बाद से उसकी फौजी से लगतार बात हो रही है लेकिन वो फौजी से इसलिए नाराज है क्योंकि फौजी ने उसे प्यार में धुखा दिया और फौजी को सबक सिखाने के लिए ही वो दिल्ली पुलिस के पास पहुचे थी पस फिर क्या था पुलिस ने फौजी की गल्फरेंट के मुवाइल फोन को सर्विलांस पर डाल दिया और जैसे ही फौजी ने उसे फोन किया पुलिस को उसकी लोकेशन का पता चल गया फोन के सर्विलान्स में फौजी की लोकेशन गुजरात की किसी जगह पर पता लगी इसके बाद दिल्ली पुलिस की एक टीम फौरण गुजरात के लिए रवाना हो गई और गुजरात के मुंद्रा पोर्ट से फौजी और इसके दो साथियों को गिरफतार कर लिया मुंसेवला की हत्या करने के बाद फौजी अपने दो साथियों के सनाथ गुजरात भाग गया था पुलिस लगातार सूटर्स की तलास करी थी लेकिन फौजी अब तक पुलिस से कोसो दूर था लेकिन फौजी की गल्फरेंड ने पुलिस का काम आसान कर दिया फौजी की तीसरी गल्फरेंड के जरीये ही पुलिस की टीम फौजी तक पहुँच गए या यू कहें कि फौजी की गल्फरेंड ने ही उसे पकड़वा दिया हाला कि बताया जा रहा है कि लौरेंस बिश्णोई गैंग में किसी भी शूटर की महिला दोस्त नहीं है गैंग में सिर्फ एक फॉजी ही था जिसके एक नहीं तीन-तीन गर्फरंड थी यही नहीं दिल्ली पुलिस का तो दावा है कि फॉजी अपनी तीनों गर्फरंड के साथ लगातार संपर्त में रहता था